Hello everyone, welcome to classes with Poonam. Today we'll do seventh chapter of class 9th NCERT English book Beehive. The name of the chapter is Packing. The writer of the chapter is Jerome K. Jerome. ये बहुत ही ह्यूमरस और हिलोरियस स्टोरी है। चैप्टर में जिस इंसिडेंट को हम रीड आउट कर रहे हैं, वहाँ पर राइटर और उनके टू फ्रेंड्स जॉर्ज और हैरिस किसी प्लेस पर ट्रैवलिंग करने का डिसाइड करते हैं। एंड ऑफकोर्स जब वो लोग ट्रैवलिंग के लिए ट्रिप के लिए जा रहे हैं तो they have to do their packing also. But जब वो लोग अपनी पैकिंग कर रहे थे तो बहुत सारे ऐसे हैपनिंग्स उनके साथ होती है, बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट होते हैं which make us laugh. Like वो किसी चीज़ को रखना भूल गए, किसी चीज़ को वो ढूंढ रहे हैं और वो उन्हें मिल नहीं रही है। और कई बार तो उन्होंने क्या किया कि भाई हाँ, जिस चीज़ को वो पैक करना चाह रहे हैं उसके ऊपर बैठ गए हैं और फिर उसको हर जगह ढूंढ रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट जो हैं हम चैप्टर में पढ़ेंगे। तो चलिए चैप्टर को रीड आउट करना स्टार्ट करते हैं with the section before you read. Do you like going on trips? What kind of trips do you enjoy the most? क्या आप लोग जो है ट्रिप्स पे जाना पसंद करते हैं और किस तरह के ट्रिप्स जो है आपको सबसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं? लाइक like, आपको हिस्टोरिकल प्लेसेस पे जाना पसंद है, स्प्लैश वगैरह पे जाना पसंद है, कहीं फॉरेस्ट एरियाज़ पे जाना पसंद है, एडवेंचरस ट्रिप पे जाना पसंद है, तो किस तरह के ट्रिप्स जो है आप सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं? How do you feel about having to pack for a trip? और जब आप ट्रिप पे जाते हैं और उसके लिए पैकिंग करते हैं तो आप कैसा फील करते हैं? लाइक आप एक्साइटेड होते हैं, नर्वस होते हैं, इरिटेट होते हैं, कई बार आपको गुस्सा भी आता है कि भाई हाँ, जो चीज़ें आप ढूंढ रहे हैं तो वो आपको मिल नहीं रही हैं, आप इंपॉर्टेंट चीज़ों को रखना भूल गए हैं, तो कैसा फील करते हैं जब आप किसी ट्रिप की पैकिंग करते हैं? Have you ever discovered on a trip that you have forgotten to pack a few things you very much need और that you can't find them easily? क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि भाई आप किसी ट्रिप पे जा रहे हैं और आप उन चीज़ों को रखना भूल गए जिनकी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, या फिर जिनकी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वो चीज़ें आपको मिल ही नहीं रही हैं? Does this make you angry और does it make you laugh at yourself? तो जब आपके साथ ऐसा होता है कि भाई आप चीज़ को, नेसेसरी चीज़ को रखना भूल गए हैं या फिर नेसेसरी चीज़ आपको मिल नहीं रही, तो इससे आपको गुस्सा आता है या फिर ये चीज़ें आपको जो है हंसी दिलाती हैं? What happened with you? Now read this description how the author and his friends pack. चलिए अब चैप्टर में हम पढ़ते हैं कि भाई ऑथर और उसके जो फ्रेंड्स हैं वो किस तरह से पैकिंग करते हैं। I said I would pack. मैंने कहा मैं पैकिंग करूंगा। ये किसने कहा? राइटर ने कहा अपने फ्रेंड से, मैंने कहा कि मैं पैकिंग करूंगा। I rather pride myself on my packing. मैं जो है अपनी पैकिंग पर बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील करता हूँ। मीन्स उन्हें लगता है कि भाई उनको पैकिंग करना बहुत अच्छे से आता है, उन्हें चीज़ों को सेटल करना अच्छे से आता है कि बैग में उनको किस तरीके से सेटल किया जाए। देन वो कभी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं भूलते हैं, मीन्स चीज़ों को मैच नहीं करते हैं, तो उनको बहुत अच्छे से, उन्हें लगता है कि उन्हें बहुत अच्छे से पैकिंग आती है और इस चीज़ पर वो अपना प्राउड भी फील करते हैं। Packing is one of those many things that I feel I know more about than any other person living. Packing उन बहुत सारी चीज़ों में से एक चीज़ है जिस पर मुझे लगता है कि मुझे दूसरे लोगों से ये ज़्यादा अच्छे से आती है। मीन्स बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर राइटर को लगता है कि भाई दूसरे पर्सन से वो ज़्यादा अच्छे से इस चीज़ को कर सकते हैं और पैकिंग भी उनमें से एक ही है।
It surprises me myself sometimes how many such things are there. और ये चीज़ कई बार तो मुझे सरप्राइज भी करती है कितनी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं दूसरों से अच्छा करता हूँ। मीन्स राइटर को ये खुद से फील हो रहा था, मे बी वो अच्छे हों और वो ऐसा ही फील कर रहे थे। I impressed that fact upon George and Harris and told them that they had better leave the whole matter entirely on me. वो क्या कहते हैं, मैंने जो है ये बात जॉर्ज और हैरिस को बड़े जोर देकर समझाया और कहा कि बेहतर होगा, अच्छा होगा कि तुम ये सारा का सारा मामला जो है मेरे ऊपर ही छोड़ दो, पूरा मैटर मेरे ऊपर छोड़ दो, मीन्स पैकिंग मैं खुद ही करूँगा, तुम्हें खुद कर, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। मीन्स जब उन्होंने एंटायरली कहा, पूरा कहा, तो they fell into the suggestion with a readiness that had something uncanny about it. तो जॉर्ज और हैरिस ने क्या कहा, एक द, क्या किया, एकदम से उनके सजेशन को मान लिया। और जब एकदम से जॉर्ज और हैरिस ने उनके सजेशन को माना तो ये बात राइटर को कुछ अनकैनी, अनकैनी मीन्स स्ट्रेंज लगी, थोड़ा सा उनको समझ में नहीं आया कि भाई हाँ ये लोग एकदम से इतना जल्दी रेडी हो गए और जिस तरीके से वो उन्हें कहना चाह रहे थे वो उस बात को समझ भी नहीं पा रहे थे। Like George spread himself over the easy chair and Harris crooked his leg on the table. एकदम से उन्होंने पैकिंग करना छोड़ दिया और जॉर्ज जो है अपने आप को इजी चेयर पर फैलाकर बैठ गया बड़े आराम से रेस्ट के मूड में, और हैरिस भी जो है रेस्ट के मूड में अपने पैरों को टेबल पर ऊपर रख के बैठ गया। Okay, this was hardly what I intended. तो आगे राइटर क्या कहते हैं, ये तो बड़ा मुश्किल से था, मैंने ऐसा नहीं चाहा था। मीन्स राइटर ऐसा नहीं चाह रहे थे कि भाई वो पूरी तरह से छोड़कर बैठ जाए, लेकिन जब राइटर ने कहा कि एंटायरली, तो उन्होंने पूरी तरह से छोड़ दिया। बट राइटर ने ऐसा नहीं चाहा था। राइटर क्या चाह रहे थे, what I had meant of course was that I should boss the job and that Harris and George should potter about under my direction. Actual में राइटर का कहने का क्या मीनिंग था कि ऑफकोर्स वो जो है इस जॉब को बॉस करेंगे, मीन्स वो जॉर्ज और हैरिस को बताएँगे कि किस तरह से उन्हें जो है चीज़ों को करना है। वो जॉर्ज और हैरिस को डायरेक्शन देंगे कि भाई इस सामान को यहाँ रखो, इस सामान को यहाँ रखो, और फिर जॉर्ज और हैरिस ऐसा ही करें। राइटर तो ये कहना चाह रहे थे, लेकिन जॉर्ज और हैरिस ने तो पूरा मामला जो है राइटर के ऊपर पूरी तरह से छोड़ दिया। I pushing them aside every now and then with oh you here let me do it, there are there you are simple enough. आगे राइटर क्या कहते हैं कि जब वो मेरी डायरेक्शन के अंडर काम कर रहे होंगे, पैकिंग कर रहे होंगे, तो मैं उन्हें बीच बीच में टोकूंगा और कहूँगा अरे तुम क्या कर रहे हो, चलो ये मुझे करने दो, और मैं उन्हें दिखाऊंगा कि देखो ये कितना ईजी है। Really teaching them as you might say, आप कह सकते हैं कि मैं तो उनको जो है पैकिंग करना सिखाना चाहता था। मीन्स राइटर तो चाहते थे कि वो जो है उन्हें पैकिंग करना सिखाएं, वो इस काम के जॉब बने, डायरेक्शंस दे जॉर्ज और हैरिस को, और फिर जॉर्ज और हैरिस वैसा ही करें। लेकिन जॉर्ज और हैरिस ने तो पूरी तरह से इस काम को छोड़ दिया। They are taking it in the way they irritated me. और जिस तरीके से उन्होंने जो है इस बात को समझा, इस चीज़ ने राइटर को बहुत ज़्यादा इरिटेट किया। मीन्स उन्होंने पूरा काम छोड़ दिया, तो इस चीज़ से राइटर बहुत ज़्यादा इरिटेट हुए। वो तो चाहते थे कि वो जॉर्ज और हैरिस को पैकिंग करना सिखाएं। There is nothing does irritate me more than seeing other people sitting about doing nothing when I am working. तो राइटर आगे क्या कहते हैं कि ये चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा इरिटेट करती है। मीन्स ऐसा कुछ नहीं है जो मुझे इतना इरिटेट करता हो कि भाई जब मैं काम कर रहा हूँ और लोग जो है बैठकर मुझे घूर रहे हैं, मुझे देख रहे हैं। लेकिन जॉर्ज और हैरिस ने अब ऐसा ही कर दिया था, तो इसीलिए राइटर जो है बहुत ज़्यादा इरिटेट हुए। I lived with a man once who used to make me mad that way. एक बार मैं एक ऐसे ही आदमी के साथ रहता था जो मुझे इसी तरीके से पागल बनाता था। किस तरीके से पागल बनाता था? He would loll on the sofa and watch me doing things by the hour together. वो जो है सोफे पर लेट जाता था, लंबा हो जाता था और जो है मैं घंटों तक मैं काम करता रहता था और वो मुझे जो है काम करते हुए देखता रहता था, मेरी बिल्कुल भी हेल्प नहीं करता था। He said it did him real good to look on at me messing about. वो क्या कहता था कि जिस तरह से मैं जो है ऐसे चीज़ों के लिए पागल हो जाता हूँ ना, मीन्स कभी इस चीज़ को ढूंढ रहा हूँ, कभी उस चीज़ को ढूंढ रहा हूँ और अपने काम को कर रहा हूँ, तो वो पर्सन कहता था कि मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब तुम ऐसा करते हो, जब तुम परेशान होते हो ना, तो मुझे तुम्हें परेशान देखकर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। Now I am not like that, लेकिन मैं तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं हूँ कि भाई दूसरे लोग काम कर रहे हो और मैं आराम से बैठ जाऊँ। I can't sit still, मैं तो नहीं बैठ सकता हूँ। See another man slaving and working, कि भाई दूसरे लोग काम कर रहे हैं और मैं जो है आराम से बैठा उन्हें देख रहा हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता। I want to get up and superintendent and walk around with my hands in the pocket and tell him what to do. This is my energetic nature, I can't help it. तो राइटर क्या कहते हैं, मैं ऐसे बिल्कुल भी नहीं बैठता हूँ कि भाई सोफे पे आराम से बैठ गया, चेयर पे आराम से बैठ गया और दूसरे पर्सन को लोग काम करते हुए देख रहा हूँ। मैं तो खड़ा होता हूँ, उनके काम को सुपरिटेंड करता हूँ, अपने पॉकेट में हैंड्स डालकर इधर उधर घूमता हूँ और उन्हें बताता हूँ कि वो किस तरीके से इन काम को करें। यही मेरा एनर्जेटिक नेचर है। मीन्स इस चीज़ को अपने आप को बॉस बनाने में राइटर जो है इस चीज़ को एनर्जेटिक नेचर कर रहे हैं कि भाई काम मैं नहीं करूँगा लेकिन मैं सुपरिटेंड करूँगा, मैं, मैं बॉस बनूँगा और मैं तुम्हें बताऊँगा कि कैसे करना हो। लेकिन मैं इस चीज़ में, वो कहता है मैं इस चीज़ में हेल्प नहीं करता, कर सकता अपने आप की, मैं क्या करूँ, मैं इतना ही एनर्जेटिक पर्सन हूँ। Okay, however I did say nothing, मैंने कुछ भी नहीं कहा, बट स्टार्टेड द पैकिंग, और पैकिंग करना स्टार्ट कर दिया। It seemed a longer job than I had thought it was going to be, but I got the bag finished at last and sat on it and strapped it. जितना मैंने सोचा था उससे कहीं लंबा ये काम था। मीन्स राइटर ने ये सोचा था कि भाई हाँ पैकिंग ही तो है, मैं बड़ा जल्दी कर लूँगा, लेकिन ये कहीं लंबा उससे काम था। लेकिन फिर भी एट लास्ट जो है राइटर ने अपनी पैकिंग को फिनिश किया और बैग के ऊपर बैठ गए और फिर उसको जो है स्ट्रैप बांधना स्टार्ट कर दिया, उसको स्ट्रैप बाँध ही थी। Aren't you going to put the boots in, said Harris. और जब राइटर ने बैग की स्ट्रैप्स लगा दी तब हैरिस ने कहा कि क्या तुम अपने बूट्स पैक नहीं करोगे? And I looked round and found I have forgotten them. फिर मैंने जो है घूम कर देखा और पाया कि मैं उन्हें तो पैक करना भूल ही गया हूँ।
That's just like Harris. Harris बिल्कुल ऐसा ही था। He couldn't have said a word until I got the bag shut and strapped of course and George laughed. जब तक मैंने जो है बैग को पैक नहीं किया, बंद नहीं किया और उसको स्ट्रैप्स नहीं लगाई, तब तक उसने एक भी वर्ड नहीं किया कहा। और जैसे ही राइटर ने बैग को बंद कर दिया तभी एकदम से हैरिस बोला कि भाई बूट नहीं पैक करोगे, और इस चीज़ पर जोर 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 से हंसने लगा। One of those irritating sense laughs on us, they do make me so wild, senseless laugh on his, they do me, they make me so wild. फिर वो राइटर पहले ही इरिटेटेड थे क्योंकि जॉर्ज और हैरिस जो अपने काम को करना छोड़कर और बैठ गए थे आराम से, और ऊपर से जो है हैरिस बैग पैक करने के बाद बता रहा है कि भाई तुम बूट्स रखना भूल गए, और फिर जॉर्ज उसके ऊपर हंस रहा है। तो इसीलिए राइटर क्या कहता है, ये जो उनकी सेंसलेस इरिटेटिंग हंसी थी ना, उसने मुझे बिल्कुल पूरी तरह से पागल कर दिया, मीन्स मुझे बहुत इरिटेट किया। I opened the bag and packed the boots, and then just I was going to close it, a horrible idea occurred to me. Had I packed my toothbrush? I don't know how it is, but I never do know whether I have packed my toothbrush or not. फिर वो बैग को ओपन करते हैं, अपने बूट्स को पैक करते हैं, then एकदम से वो फिर उसको जो है वो बंद ही करने वाले थे, तभी एक हॉरिबल आइडिया उनके माइंड में आता है कि क्या उन्होंने अपनी टूथब्रश को पैक किया है या नहीं किया है। और राइटर ये कहते हैं कि मुझे नहीं पता कि मैं क्यों जो है हमेशा अपनी टूथब्रश को पैक करना भूल जाता हूँ। My toothbrush is a thing that haunts me when I am travelling. मेरी टूथब्रश एक ऐसी चीज़ है जो मुझे haunt, haunt means to repeatedly give trouble, जो मुझे मुसीबत में डालती है जब भी मैं ट्रैवलिंग करता हूँ, and makes my life misery, और मेरी लाइफ को दुखों से भर देती है। क्यों भर देती है? क्योंकि वो कई बार जो है पैक कर देते हैं लेकिन ये भूल जाते हैं भाई उन्होंने पैक किया है या नहीं किया है, और परेशान होते रहते हैं। कई बार जो है बहुत पहले ही पैक कर देते हैं, तो ये सारी चीज़ें उनके साथ होती हैं और वो जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। I dream that I haven't packed it and wake up in a cold cold perspiration and get out of bed and hunt for it, and in the morning I pack it before I have used it and have to unpack again to get it, and it is always the last thing I turn out of the bag, and then I repack and I forget and have to rush up upstairs for it at last at the last moment and carry it to the railway station wrapped up in my pocket handkerchief. वो क्या कहते हैं कि मुझे जब भी मैं कहीं पे ट्रैवलिंग के लिए जाता हूँ तो मुझे ऐसे सपने आते हैं कि भाई हाँ मैंने अपनी ब्रश को तो पैक किया ही नहीं, और फिर मैं ऐसे सपने लेकर पूरी तरह से पसीने में भर जाता हूँ और उठता हूँ। फिर मैं जो है अपने बेड से उठता हूँ और उसको पैक करता हूँ। और कई बार तो मॉर्निंग में क्या होता है कि भाई मैं उसको ब्रश करने से पहले ही, अपने टूथ्स पर ब्रश करने से पहले ही उसको पैक कर देता हूँ। फिर से मुझे सामान को अनपैक करना पड़ता है, उसको निकालना पड़ता है, फिर उसको मैं यूज़ करता हूँ और फिर दोबारा से पैक करता हूँ। और कई बार तो उसको जो है दोबारा पैक करना ही भूल जाता हूँ। और फिर हम जब लोग जो ट्रैवलिंग के लिए निकल रहे होते हैं, मुझे वापस से जो अपस्टेयर अपने रूम में आना पड़ता है और उसको फिर मैं उठा कर लेकर आता हूँ। लेकिन इस बार मैं बैग को नहीं खोलता, क्या करता हूँ अपने हैंकी में उसको रैप करता हूँ और फिर जो है अपने पॉकेट में डालकर लेकर चला जाता हूँ। मीन्स ऐसा राइटर के साथ हमेशा होता है, not only on this travelling, हमेशा ऐसा ही राइटर के साथ होता है कि वो अपनी ब्रश को पैक करना भूल जाते हैं या फिर कई बार पैक कर लेते हैं तो ये भूल जाते हैं कि भाई उन्होंने पैक किया है या नहीं किया है, या फिर कई बार उसको यूज़ करने से पहले ही पैक कर लेते हैं, फिर सामान को अनपैक करना पड़ता है, फिर जो है दोबारा से उसको पैक करना पड़ता है। तो हमेशा उनके साथ ऐसा होता है। तो टूथब्रश उनकी एक ऐसी चीज़ है जो उनको हमेशा मुसीबत में डालती है और उनकी लाइफ को दुखों से भर देती है, ऐसा राइटर को लगता है। Of course I have to turn every mortal out, mortal things out now. Of course जो है मुझे हर एक mortal thing, mortal thing means ordinary चीज़ें जो भी हम पैकिंग के लिए लेकर जाते हैं, हर एक चीज़ को बाहर निकालना था। And of course I could not find it, और फिर भी जो है राइटर को अपनी जो ब्रश थी वो नहीं मिली। I rummaged the things up into the much the same state that they must have been before the world was created and the when chaos reigned. और राइटर क्या कहते हैं कि मैंने हर एक चीज़ को इस तरीके से जो है बैग के बाहर फैला दिया कि ऐसा लग रहा था कि भाई अभी जो है इस संसार का पूरी तरह से बना नहीं है, चीज़ें अस्त व्यस्त पड़ी है, मीन्स ऐसा ही लग रहा था, पूरी चीज़ों को उन्होंने जो है इस तरीके से जो है फैला दिया था। Okay, I found George and Harris 18 times over but I couldn't find my own. मुझे जो है जॉर्ज और हैरिस की टूथब्रश 18 बार मिली लेकिन मेरी एक बार भी नहीं मिली। I put the things back one by one and held everything up and shook it and then I found it inside a boot. I repacked once more. Then फिर वो क्या कहते हैं, मुझे अपनी तो एक बार भी नहीं मिली। फिर उन्होंने जो है एक एक चीज़ को फिर से बैग में रखा, हर एक चीज़ को ऐसे हिलाया और फिर जो है हर एक चीज़ को उन्होंने वापस रखा और दोबारा से अपने बैग को पैक किया। When I finished, George asked if the soap was in. जब मैंने जो है उसको फिनिश कर लिया तो जॉर्ज ने मुझ-, मुझसे पूछा क्या तुमने जो है साबुन को रख लिया है, मीन्स नहाने की सोप जो है वो रख ली है। I said I did not care a hang whether the soap was in और वेदर it wasn't. वो कहते हैं कि मुझे इस बात से बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता कि साबुन मैंने पैक की है या नहीं की है। I slammed the bag shut and strapped and found that I have packed my spectacles in it. फिर मैंने जो है बैग को पूरी तरह से जो है बंद कर दिया, उसको स्टेप्स लगा दिया और फिर मैंने देखा कि मैंने अपने चश्मे, अपने स्पेक्टेकल्स तो इसके अंदर ही रख दिए हैं। एंड हैड टू रीओपन, और फिर से जो है बैग को मुझे खोलना पड़ा। It got shut up finally at 10:05 p.m. and then there remained the hampers to do. और जो है मैंने फाइनली टेन पॉइंट फाइव, अ, टेन फाइव पर जो है पूरी तरह से अपनी पैकिंग कर ली थी और सिर्फ और सिर्फ हैम्पर्स पैक करना रह गया था। हैम्पर क्या होता है? एक लार्ज बास्केट जिसमें जो है हम खाने का सामान लेकर जाते हैं। Okay, Harris said that we should be wanted to start in less and than 12 hours time and thought that he and George had better to do the rest and I agreed and sat down and they had to go. और फिर उसके बाद हैरिस ने कहा कि अभी हमें निकलने में 12 आवर्स ही रह गए हैं, तो बाकी का जो सामान बचा हुआ है, लाइक जो खाने पीने का सामान है, वो और जॉर्ज मिलकर कर लेंगे। और राइटर जो है इस चीज़ पे अग्री हो गया। अब दोबारा से तो वो ये नहीं कह सकता था कि नहीं कोई बात नहीं मैं इसको कर लूँगा, क्योंकि अगर वो फिर से ये बात कहता तो फिर से जो है उसके साथ ये चीज़ें होने वाली थी। वो थक चुका था, पहले ही इरिटेट हो चुका था ये Bag open reopen pack repack कर करके ये वो इरिटेट हो चुका था, इसीलिए वो जो है हैम्पर को पैक करना किसके ऊपर, जॉर्ज और हैरिस के ऊपर छोड़ देता है। Okay, they begin in a light hearted spirit, वो जो है इसको बड़े हल्के फुल्के तरीके से स्टार्ट करते हैं। Evidently intending to show me how to do, और ऑफकोर्स वो मुझे जो है एविडेंटली मीन्स स्पष्ट रूप से वो मुझे दिखाना चाहते थे कि पैकिंग इस तरीके से करते हैं, मतलब कि नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है, हसल बसल करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे तुम कर रहे हो पैक रीपैक पैक रीपैक, बड़े आराम से चीज़ों को करे। I made no comment, मैंने जो है कुछ भी नहीं कहा। I only waited, मैंने सिर्फ वेट किया। With the exception of George, Harris is the worst packer in this world. तो राइटर यहाँ पे क्या कहते हैं कि अगर जॉर्ज को हटा दिया जाए, मीन्स जब जॉर्ज और हैरिस दोनों कर रहे थे तो राइटर क्या कहते हैं, जॉर्ज को अगर हटा दिया जाए वहाँ पर तो हैरिस जो है इस वर्ल्ड का सबसे वर्स्ट पैकर होगा। मीन्स उसको तो बिल्कुल भी सेंस नहीं है कि किस तरह से चीज़ों को पैक किया जाए। I looked at the piles of the plates and cups and kettles and bottles and jars and pies and stoves and cakes and tomatoes etcetera and felt that the things would soon become excited. फिर वो क्या कहते हैं, मैंने जो है plates, cups, kettles, bottles, jar, pies means होता है मुरब्बा, मुरब्बा, स्टोव्स, केक्स, टोमेटो, इन सब के ढेर को देखा। मीन्स उन्होंने जो है इस, इन सबको एक जगह इकट्ठा किया हुआ था, एक बड़ा सा ढेर इस चीज़ का बनाया हुआ था, और दे-, देख कर उन्होंने फील किया कोई बात नहीं, चीज़ें एक्साइटिंग होने ही वाली हैं थोड़ी सी देर में। मीन्स राइटर का यहाँ पे क्या कहने का मतलब है कि भाई हाँ, कुछ ना कुछ इनसे गड़बड़ जरूर होगी, थोड़ी सी देर में ऐसा होने ही वाला है। It did, they started with breaking a cup, और ऐसा ही हुआ, उन्होंने जो है इसको एक कप तोड़कर शुरू किया। मीन्स जब वो चीज़ों को पैक कर रहे थे, खाने पीने के सामान के साथ वो कटलरीज को पैक कर रहे थे, तो एक कप उनसे टूटा और चीज़ें एक्साइटेड होना शुरू हो गई। एक कप को तोड़कर उन्होंने इसको शुरुआत कर दिया। That was the first thing they did. पहली चीज़ जो उन्होंने, एक्साइटिंग चीज़ जो उन्होंने की, they did just to to show what they could do and to do to get you interesting. और उन्होंने जो है ऐसा सिर्फ इसलिए किया कि वो दिखाना चाहते थे कि वो क्या कर सकते थे और किस तरह से चीज़ों को वो इंटरेस्टिंग बनाते हैं। Then Harris packed the strawberry jam on और टमाटो एंड स्क्वेस्ड इट। फिर जो है हैरिस ने स्ट्रॉबेरी जैम को एक टोमेटो के ऊपर जो पैक कर दिया और फिर उसको स्क्वीज कर दिया, पूरी तरह से कुचल दिया। And they had to pick out the tomato with a teaspoon. और इतनी बुरी तरीके से वो जो है हैम्पर में पूरी तरह से चिपक गया कि उनको जो है स्पून की हेल्प से उसको अलग करना पड़ा। सो, आज इस वीडियो में हम जो है यहीं तक कवर करने वाले हैं। तो आगे क्या-क्या उनके साथ होगा, कौन-कौन सी एक्साइटिंग चीज़ें होंगी, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आई होप आपको जो है अभी तक का जो हमने पार्ट किया है that is clear in very very well manner. Please let me know in comment section, like and share my videos and subscribe my channel for new updates. Thank you, bye bye, keep learning.